जय हिंद साथियों, Dr Sangram Patil बात कर रहा हूँ, इंग्लैंड से बात कर रहा हूँ। साथियों, गुजरात के हाई कोर्ट में एक केस आया था। ये खून का मामला है और इसके ऊपर जो अपोजिट पार्टी थी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपील किया था और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अब निर्णय दे दिया है। ये सारे प्रिंट मीडिया में ये छप कर आया है, बहुत सारे। तो ये मामला क्या था, सितंबर 2021 में दो जो किसान हैं जिनके खेत आजू बाजू में हैं, उनमें कुछ वाद विवाद हुआ और उसका रिजल्ट ये हुआ कि उनमें झगड़ा फैल गया और एक किसान ने अपनी पास जो बंदूक थी, अब मुझे पता नहीं कि ये किसानों के पास ये बंदूकें कहाँ से आ गई गुजरात के, तो उन्होंने बंदूक से सामने वाले किसान और उसके साथ एक साथी था उन पर हमला किया, तलवार से भी हमला किया। तो ये दो लोग जख्मी हो गए, इनमें से एक की मृत्यु हो गई और दूसरा बच गया। तो जिसकी मृत्यु हो गई उसने कोर्ट में केस दाखिल की, पुलिस में केस एफआईआर दाखिल की, और जिसकी मृत्यु हो गई उसके बच्चे ने दाखिल की। तो ये केस हाई कोर्ट तक चला गया। अब ये हाई कोर्ट तक जाते जाते जिसने खून किया था और जिसके पिताजी का खून किया था, ऐसे दोनों जो पार्टीज है इन्होंने आपस में एक समझौता कर लिया। अब यह समझौता हुआ या इसमें कुछ धमकी दी गई या कुछ पैसों का व्यवहार हुआ, हमें कुछ पता नहीं है, लेकिन इनमें ये सेटलमेंट हो गया। और ये हमारे मराठी में इसको मांडवली कहते हैं। सेट आउट ऑफ कोर्ट उन्होंने आपस में फैसला कर लिया कि इसको हमको आगे लेके जाना नहीं है। तो इस बेसिस पर जो तकरार करता था, जो कंप्लेनेंट था, उसने हाई कोर्ट में एक अर्जी दी गुजरात के और कहा कि मुझे इस आरोपी के प्रति कोई भी अब कंप्लेन नहीं है, हमने आपस में समझौता कर लिया है, हमारी सेटलमेंट हो गई है, तो मैं ये केस आगे चलाना नहीं चाहता हूँ। तो इस बेसिस पर गुजरात के हाई कोर्ट ने उस आरोपी को छः महीने के अंदर ही बेल दे दिया, उसको बाहर छोड़ दिया। तो ये हो गया गुजरात हाई कोर्ट हाई कोर्ट तक का मामला। अब जो दूसरा जो इसमें विक्टिम था, जो जख्मी हुआ था, मरा नहीं था, वो सुप्रीम कोर्ट चला गया। इसके इस गुजरात हाई कोर्ट के जो निर्णय था उसके खिलाफ, और सुप्रीम कोर्ट में अभी उसका रिजल्ट आया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने तीन बातों पर इस निर्णय का निषेध किया है, इसको क्रिटिसाइज़ किया है। और तीन जो बातें हैं वो ये है कि उन्होंने बहुत आश्चर्य व्यक्त किया है और क्रिटिसाइज़ किया है गुजरात हाई कोर्ट के निर्णय पर कि ये कैसा निर्णय आपने लिया है कि एक खून का मामला है और इसमें आपने बाहर जो सेटलमेंट दो लोगों के बीच में हो गई उसके बेसिस पर इसको बेल दे दी और ये मामला जो है इसको डाइल्यूट कर दिया। दूसरा जो मामला है, दूसरा जो उन्होंने मुद्दा बोला है कि जो हाई कोर्ट ने कहा था कि ये जो आरोपी है इसके ऊपर कोई भी गंभीर गुनाह पास्ट में है नहीं, तो इसलिए हम उसको बेल दे देते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको भी क्रिटिसाइज़ किया है कि ये कोई वजह नहीं हो सकती है खून के मामले में कि इसने पीछे उस अपने लाइफ में कोई खून नहीं किया था या कोई बड़ा गुनाह नहीं किया था, लेकिन अब तो इन्होंने खून कर दिया है तो आप इसको बेल देना ऐसा गलत है। और तीसरी बात जो है, इन्होंने गुजरात के गवर्नमेंट पर क्रिटिसिज्म किया है कि गुजरात गवर्नमेंट के होम ऑफिस ने, होम सेक्रेटरी ने इस पर सुओमोटो एक्शन लेना चाहिए था और सुप्रीम कोर्ट में जो अपील किया है ये गुजरात के होम ऑफिस ने करना चाहिए था, लेकिन वो उन्होंने किया नहीं गुजरात गवर्नमेंट ने, तो उनको भी क्रिटिसाइज़ किया है। तो साथियों, ये जो बात है अब इसमें सबसे बड़ी जो बात है ये ये न्याय व्यवस्था के जो लोग हैं, वकील है या न्यायाधीश है या लॉ के स्टूडेंट्स है, इन सबको ये जो केस हुआ है गुजरात हाई कोर्ट का, ये बहुत चौंकाने वाला है। इनको सबको कंफ्यूज कर दिया है ये केस ने, क्योंकि ये केस जो है ये क्लियरली इसमें गलत डिसीजन दिया है ये जो जज है इन्होंने। तो कोई भी आईपीसी इंडियन पेनल कोड के या संविधान के हम जो सेक्शंस देखते हैं उसमें जो क्रिमिनल मैटर्स होते हैं जिसमें एक व्यक्ति दूसरे को मार देता है, इनको 302 का ये कलम लगता है, आईपीसी की धारा लगती है और इसके अंदर ये बहुत संगीन अपराध होता है। ये कंपाउंडेबल अपराध नहीं होता है। और कंपाउंडेबल और नॉन कंपाउंडेबल इस तरीके के दो तरीके के अपराध होते हैं। तो कंपाउंडेबल ऐसे होते हैं जहाँ पर आउट ऑफ कोर्ट लोग आपस में जो कंप्लेनेंट है और जिसके खिलाफ कंप्लेन की है, ये वापस में बात करके मामला सुलझा लेते हैं। उनमें कुछ लेन देन भी होता होगा या कुछ आ, आपस में कोई और उनके व्यवहार होते होंगे और वो सुलझा लेते हैं और कोर्ट में अर्जी दे देते हैं कि हमारी आपस में कोई कंप्लेन नहीं है और हम ये मामला वापस लेना चाहते हैं। तो इसको कंपाउंडेबल ऑफेंस कहते हैं।
लेकिन खून अगर किसी का हो जाता है और इस तरीके के जो संगीन अपराध होते हैं, ये कंपाउंडेबल नहीं होते, ये नॉन कंपाउंडेबल। इनमें कोर्ट के बाहर कंप्लेनेंट और जिसके खिलाफ कंप्लेन की है, ऐसे आरोपी के बीच में कोई भी समझौता हो जाए, लेकिन वो मामला रफा दफा नहीं होता है, सो नॉन कंपाउंडेबल कहते हैं। और गुजरात के हाई कोर्ट के जज ने ये नॉन कंपाउंडेबल मामला होते हुए भी इसमें कंपाउंडेबल मामला इसको कन्वर्ट कर दिया और इसको बेल दे दी और मामला इसको डाइल्यूट करने की कोशिश कर दी। तो ये गुजरात हाई कोर्ट के जज ने किया है। ये कोई मामूली जो तालुका का या सेशन का या मैजिस्ट्रेट जज नहीं है, ये हाई कोर्ट का गुजरात का जज है। और अगर ये केस आगे नहीं चलता तो इसी मामले का, इसी केस का हवाला देकर, रेफरेंस देकर अलग-अलग जो कोर्ट्स है पूरे हमारे देश में, उनमें भी ये रेफरेंस दिया जाता कि देखो गुजरात के ये केस में ऐसे ऐसे खून करने वाले आरोपी को भी बेल दी दी गई है, क्योंकि उसका जो कंप्लेन करने वाला है उसमें और खूनी में दोनों में एक एग्रीमेंट हो गया है या सेटलमेंट हो गया है और इसकी वजह से अब इसको खूनी जिसका आरोप है, जिस पर आरोप है, उसको छोड़ दिया जाए, उसको बेल दे दिया जाए। तो ये केस का उदाहरण सारे जगह पे चलता और उस बेसिस पर वहाँ के कोर्ट्स को भी इसका संज्ञान लेना पड़ता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको पलट दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने क्रिटिसाइज़ किया है गुजरात हाई कोर्ट के इस न्यायाधीश के जजमेंट को और उन्होंने जो आरोपी है उसको सरेंडर करने को बोला है और होम सेक्रेटरी गुजरात को इसकी कॉपी भेजकर उसको इस विषय में प्रोएक्टिव स्टेप्स लेने के, का आदेश दिया है। तो साथियों, ये पहला मामला नहीं है गुजरात हाई कोर्ट का। अभी राहुल गांधी के केस में भी जो हाई कोर्ट के जज ने निर्णय लिया था और जिस तरीके की बातें बोली थी उसको सुप्रीम कोर्ट ने क्रिटिसाइज किया था और इसको बिल्कुल उसको नकार दिया था कि इस तरीके के आप आदेश कैसे दे सकते हो, निर्णय कैसे ले सकते हो, और उसको राहुल गांधी को उस वो जो सज़ा सुनाई है उसमें स्टे दिया और उनका जो जो कन्विक्शन था उसको स्टे दिया और उनकी मेंबरशिप ऑफ पार्लियामेंट भी वापस हो गई उसकी वजह से। और उसी समय में सुप्रीम कोर्ट के एक जज ने यह भी वक्तव्य किया था कि गुजरात के कोर्ट से जो निर्णय आ रहे हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग है, they they are they are making interesting reading. तो इस तरीके के जजमेंट आने की वजह से सुप्रीम कोर्ट में भी यह पता चल गया है कि गुजरात में ऐसे मामले चल रहे हैं जहां पर एकदम आश्चर्यजनक निर्णय लिए जाते हैं, किसी के फेवर में लिए जाते हैं या लॉ के अगेंस्ट में लिए जाते हैं और ये एक्चुअली जो प्रचलित न्याय व्यवस्था की जो प्रथाएं होती है, परंपराएं होती है, उनको छोड़कर होता है। ऐसा ही एक मामला आईपीएस संजीव भट्ट का अटका हुआ है, जिनको चार साल से ऊपर के कोर्ट में अपील करने की परमिशन भी गुजरात के न्यायालयों में नहीं मिल रही है। और वो चार साल से बेवजह उनको फंसाया गया है और उनको मोदी जी के खिलाफ बात करने की वजह से, एक्टिविटी करने की वजह से उनको रैपिडली जैसे राहुल गांधी के बारे में निर्णय ले लिया गया था फास्ट, उसी तरह उनका भी ले लिया गया और उनको ऊपर के कोर्ट में अपील करने की परमिशन नहीं दी जा रही है। तो ये जो चल रहा है इसको बड़े डीपली इन्वेस्टिगेट करने की ज़रूरत है। और ख़ास करके ये जो अब गुजरात हाईकोर्ट का जो मामला आ गया जिसमें आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए उन्होंने एग्री कर लिया, उसको सपोर्ट कर दिया और बेल दे दी, इस मामले में जो सरकारी वकील है वहाँ के, जो न्यायाधीश है जिन्होंने ये निर्णय लिया है और जो भी संबंधित गुजरात सरकार के होम ऑफिस के ऑफिसर्स है, उनको सबको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, क्योंकि ये बड़ा कंफ्यूज करने वाला, संविधान के खिलाफ, संविधान के जो धाराएं हैं उनके खिलाफ ये निर्णय अगर हाई कोर्ट का जज ले लेता है तो फिर बाकी के अफसर और छोटे-मोटे जो जज है वो क्या करेंगे। तो ये गुजरात में चल क्या रहा है इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और उस पर सवाल खड़े करने चाहिए। लेकिन राजनीतिक लोग जो होते हैं ये ऐसी बातों पर बोलना पसंद नहीं करते हैं और जो मेन मीडिया होता है वो गोदी मीडिया, मीडिया हो गया, तो ऐसी बातों पर वो अगर गुजरात के खिलाफ, गुजरात के न्याय व्यवस्था के खिलाफ या मोदी अदानी के खिलाफ कुछ बोलने की बात आती है तो वो नहीं बोलते हैं। इसलिए हम लोगों को, जो हम नागरिक है, हमें ही इस बा-, बारे में आवाज़ उठानी चाहिए और जागरूकता हमें निर्माण करनी चाहिए लोगों में, समाज में, सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफॉर्म से इस मुद्दे को उठाना चाहिए ताकि ये संग, इसका संज्ञान कोर्ट्स भी ले और ये दबाव जनता का बढ़े और हमारी न्याय व्यवस्था टिकी रहे, ताकि संविधान टिका रहे, ताकि हमारा लोकतंत्र टिका रहेगा। जय हिंद साथियों।